नमस्कार दूस्तो अभी अभी एक मिनट पहले की सबसे बड़ी बिग ब्रेकिन नीजी स्वक्ता रही है भारत से भारत में तूफान बेकावू होकर चल रहा है कई राज्य में मूसलाधार से अतियंत भेशने मूसलाधार बारिस हो रही है दिन में रात जैसा नजारा हो गया है जी हाँ दूस्तो आपने बिल्कुल सई सुना दूस्तो दिन में रात जैसा नजारा मौसम बेहद खतरनाक हो गया है भेंकर से अति भेंकर ओले आंधी तूफान जमकर आकासी बिजली गिर रही है 24 घंटों के वितर सेंकडों से जादा लोग की जान चली गई है जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है जगे जगे भारी भेंकर ओला वरस्टी देखने को मिल रही है सेंकडो पसू पक्छो की मोत हो गई है और सेंकडो लोगों की जान जा चुकी है लगातार आका से बिजली गिर रही है आपको दोए इस समय फसलों को सबसे ज़्यादा नुक्सान हो रहा है जैसा कि दोस्तो अभी एक घंटे पहले मैंने आपको लायू दिखा कि किस परकार जमा जम बारिस हो रही है और आसमान दोस्तो पूरी तरकी से बिगड़ा हुआ है आसमान में काले बादल चाय हुए है और घुप अंधिरा चाय हुआ है मौसें भाग ने 36 गट, जहारखन, ओडिशा, पस्चिममंगाल, करनाटा, केरल विस्तो उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, हर्याना, पंजाब, राजिस्तान मध्धे प्रदेश, गुजरात, महरास्ट, उत्राखन, हेमाचार प्रदेश, जम्मू कस्मीर में 24 मार्च तक भारी से अतियंत भीच ने भारी बारिश का अलट जारी कर दिया है ये नजारा आप देख सकते हैं, दुस्तो ये सब ही नजारे अलग-अलग राज्यों से लिये गए ही जिनमें कहीं कहीं पर उस्तो जबरदस्त ओलेग रहे हैं, जिसके बाद उस्तो फसलों को सबसे जादा नुकसान हुआ है फसल पूरी तरीके से उस्तो खतम हो गई है, किसान बरबाद हो गया है 36 गड़ के अंदर 4 लोग की मोत हो गई है, दिल्ली एंसियार का मौसम पूरी तरीके से खराब है मुंड का, पस्चम विहार, पंजाबी बाग, राजोरी गार्डन, जेंटी पार्क, जाफर, पूर कलार, नजबगड, इंदरा गांदी, अंतररास्टी एरपूर्ट पर भी जमकर ओलेग रहे हैं पता देगी सबसे ज़्यादा ओले, बारा, चित्तोडगर, राजसमन, शिरोही, जुझनु, कोटा, भीलवाडा, अजमे, डुंगरपूर, प्रताफगर, उदैपूर में दूस्तो देखने को मिले हैं जबकि आज दूस्तो चार राज्यो में भुकंप बिया गया है, गुझरात, उतराखंड, हिमाचल, प्रिदेश और जम्मु कजमीर, यानि कि भारत में एक साथ दो-दो तभाई देखने को मिल रही हैं, कुदरत का फिरकोप देखने को मिल रहा है जन जीवन अस्त व्यस्त है, अगले 24 मार्च तक दूस्तो भारी भैंकर बारिस होती रहेगी, इस समय दूस्तो अंधीरा चाय हुआ है, अगले दूस्तो एक घंटे की भीतर और ज्यादा खतरनाक बारिस हो सकती है आप सभी से विंते की भारी बारिस लेचते बहार न निकलें, खेत खल्यानों पर न जाएं, नदी नालों से दूर रहें, क्योंकि उत्तर प्रिदेश के अंदर नाले में बहनी के ओज़े से छैलों की मोत हो गई है, बिहार के अंदर भी आज भायानक हासा हो गया है, एक न